अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ड्रामा सीरियल Mayi Ri की नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे फ़ाखिर जो अपनी गर्ज की खातिर सबको ऐसे शो कर रहा है जैसे कि वो बहुत अच्छा हो चुका है, अपनी लाइफ में सबको सेटल्ड कर चुका है, कंप्रोमाइज़ कर चुका है, मगर ऐसी हरगिज़ बात नहीं। अब तो वो अपनी वालदा को भी यही शो करता है कि वो बहुत अच्छा हो चुका है। तो उधर एनी है जिसे अकेली सभी मुसीबतों का सामना करना पड़ रहा है, वो अकेली है जो सभी कुर्बानियां दे रही है, मगर अब किसी को दिखाई नहीं दे रहा। ये तो अंदर की हकीकत एनी को ही मालूम है। इवन फ़ाखिर की वालदा तो एनी की वालदा को कहती हैं, फ़ाखिर ने सब कुछ एक्सेप्ट कर लिया, अपनी जिम्मेदारी भी निभा रहा है, एनी को भी कहो कि अपनी जिम्मेदारी पूरी करे। अब ये हकीकत तो एनी की वालदा को खुद मालूम नहीं। अब ये एनी रोती है, अपनी माँ को कहती है मुझे तो ऐसे लगता है मेरी ग्रेड के साथ मेरी जिंदगी भी सीक्रेट हो चुकी है, मगर तब भी एनी की वालदा कुछ नहीं समझती। जबकि दूसरी जानिब जमशेद ने तो अपने सर पे सेहरा बांध लिया, चाहे उसकी वालदा राजी हो या ना हो। अब समझ तो इस बेटे को भी अच्छे से है कि अम्मा मेरी जिंदगी में कोई और औरत बर्दाश्त नहीं कर सकती। अब जमशेद ने शादी की बात की कि मैं कर लूंगा खुद ही शादी, आप राजी ना हो। तो ऐसे में उसकी वालदा सर बांध कर बैठ गई, उसे समझाने लगी। माँ की बद्दुआ लेकर औलाद बर्बाद हो जाती है। तो जमशेद अपनी वालदा को समझाने की कोशिश करता है, तो अम्मा समझो ना इस बात को, तो फिर मान जाओ ना। और फिर बिल आखिर जमशेद उस लड़की से निकाह करने के लिए राजी है। उसने तो ये फैसला अटल कर लिया। और जमशेद की होने वाली बीवी आलिया है कौन? आयशा की सौतन की बहन। उसे ये बात मालूम हुई तो वो बस राजी हो जाती है, क्योंकि कोई और मर्द शादी करने के लिए तैयार ही नहीं। ऐसे में उसे यही जमशेद ही अच्छा ऑप्शन मिलता है जो उसकी कदर करता है, उसे मोहब्बत करता है। इवन ये जमशेद तो आलिया को शॉपिंग पर भी ले जाता है और फिर उसे अपनी वालदा के घर पर लेकर आता है। हो सकता है अब ये जमशेद निकाह कर चुका हो। जबकि दूसरी जानिब आप देखेंगे आयशा अपनी बेटी को लेकर बहुत ज्यादा परेशान है, मगर साथ ही साथ एनी की वालदा को डर भी होता है कि हमारी बेटी एनी की किस्मत हम जैसी ना हो, कि हमारे शोहर ने हमारी कदर ना की, हमसे मोहब्बत ना की। तो उधर फ़ाखिर है जो स्कूल में आमना को फंसाने में लगा है, उसका हाथ थामता है और घर आकर भी रात को अक्सर वो आमना से ही बातें कर रहा होता है, चाहे पढ़ाई के बहाने क्यों ना सही। तो ऐसे में एनी को सब कुछ इल्म होता है। आखिर वो फ़ाखिर को कह देती है, फ़ाखिर भूलो मत, तुम शादीशुदा इंसान हो। तो ये फ़ाखिर एनी को साफ कह देता है, पॉजेसिव वाइफ होने का ड्रामा मेरे सामने तुम मत करो। अब एनी क्या कहे कि उसे तो इस रिश्ते का ही पास है जो निकाह का बंधन इन दोनों के दरमियान बंधा है, मगर फ़ाखिर तो इस बात का भी लिहाज नहीं कर रहा और ऐसे देखते ही देखते वो अपनी सारी हदें पार करता चला जाएगा। इवन आने वाली साथ में आप ये देखेंगे कि एनी किसको पसंद करती थी और ऐसे फ़ाखिर को भी इल्म हो जाएगा कि वो लड़का एनी को पसंद करता था। तो ऐसे में वो एनी से जान छुड़ाने की पूरी कोशिश करेगा। खैर व्यूअर्स, ये सीन तो आप आने वाली साथ में देख सकेंगे, मगर आपको क्या लगता है एनी फ़ाखिर की ये हकीकत क्या सबको बताने वाली है? इसके मुतालिक हमें अपनी कीमती राय का इजहार जरूर कीजिएगा। मज़ीद ड्रामा रिव्यूज़ के लिए आप देखते रहिए Urdu tv.